आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ ये दम आलू की रेसिपी। जिस तरीके से मैं बनाती हूँ ना, उस तरीके से मैं आज आपको बताऊँगी। और आप देख सकते हैं देखने में कितने यम्मी लग रहे हैं और खाने में तो इसका टेस्ट इतना यम्मी है ना, जो ढाबे वाले दम आलू हैं ना वो भी आपको इसके आगे फीके लगेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी ये दम आलू। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या करना है, थोड़े से खड़े मसाले लेने हैं जिनको हमें हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है। तो जो भी आपके पास अवेलेबल हैं वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। मेरे पास जो भी यहाँ पे खड़े मसाले थे मैंने ले लिए, जैसे काली वाली बड़ी इलायची, हरी इलायची, लौंग, काले मिर्च, साथ ही मेरे थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा है। तो जो भी आपके पास यहाँ पे खड़े मसाले हैं वो ले लेंगे। और जो दोनों इलायचियाँ हैं ना उसके छिलके हम हटा देंगे और बीज को निकाल लेंगे, छिलके की हमें ज़रूरत नहीं है। तो अब क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इनको ना अच्छे से ठंडा कर लेंगे। जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगा फिर हम इसे इस तरीके से जो छोटे वाले कूटने वाला होता है ना उसमें हम इसको कूट के इसका पाउडर बना लेंगे। और दूसरी साइड यहाँ पे अब हमें चाहिए आलू। तो मैंने यहाँ पे आलू लिए थे, छोटे-छोटे लिए थे, लेकिन उसको मैंने बीच में से कट कर लिया है। मेरे पास वो गोल वाले जो छोटे आलू हैं ना वो नहीं है, वैसे ये दम आलू उसी के ही बनते हैं, तो आप वो भी ले लीजिए, या इस तरीके से छोटे-छोटे आलू हैं उनको आप बीच में से काट के भी ले सकते हैं। अब क्या करेंगे, हम इनके अंदर छेद करेंगे। तो इस तरीके से फॉक की हेल्प से इस तरीके से इसमें छेद कर देंगे। इससे क्या है, जब हम इन्हें बनाएंगे ना, मसालों के साथ इन्हें लपेटेंगे तो सारे मसाले इसके अंदर तक जाएंगे और इनका टेस्ट बहुत ही यम्मी आएगा। तो बस इस तरीके से पहले सारे आलूओं में हम इस तरीके से छेद कर लेंगे। और अब चलिए गैस की साइड चलते हैं। अब कढ़ाई में हम डालेंगे तेल। तो जो भी तेल आप खाते हैं वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये सरसों के तेल का यूज़ किया है। तो सबसे पहले हमें आलूओं को फ्राई करना है, तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है, कम तेल में ही हम आलूओं को फ्राई करेंगे। तो पहले अगर आप सरसों का तेल ले रहे हैं तो उसको पहले आप अच्छे से गर्म कर लें, जो भी उसका कच्चापन है वो निकाल लें। उसके बाद हम इनमें आलूओं को डालेंगे और इन्हें फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे या मीडियम टू हाई कर सकते हैं और इनको पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तब तक फ्राई करना है जब तक इनके ऊपर ना हल्का सा लाइट ब्राउन कलर सा नहीं आ जाता। तो बस इस तरीके से बीच-बीच में हम इन्हें पलटते रहेंगे। फ्राई करने से क्या होगा, आलू आधे से ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे और फिर बाद में हमें इन्हें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं पड़ेगा ग्रेवी के साथ। तो ये देखिए यहाँ पे आलू अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा इनको आपको एकदम डार्क ब्राउन नहीं करना, हल्का सा लाइट ब्राउन होने तक हमें इनको फ्राई करना है। तो आप चेक कर लें, तेल अगर आपको कम लगता है तो इसी में आप और तेल डाल सकते हैं, लेकिन मुझे इसमें तेल की ज़रूरत नहीं लग रही है। तो बस तेल पहले से गर्म है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा, साथ ही में थोड़ा सा तेज़ पत्ता, साबुत लाल मिर्च डाल देंगे, साथ ही में हींग ज़रूर डालेंगे, इसके बिल्कुल भी मत कीजिएगा हींग को। अब सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो मैंने यहाँ पे दो बड़ी प्याज ली थी जिसको बिल्कुल बारीक काट लिया है। तो यहाँ पे आपको प्याज थोड़ी सी ज़्यादा लेनी है।
अब क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे और प्याज को हमें अच्छे से इसकी ना भुनाई कर लेनी है। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे इसका कलर चेंज होने लगा है। अब यहाँ पे हल्की सी भुन गई है। फिर हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। फिर से इसे प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। बस आपको ध्यान रखना है यहाँ पे प्याज को ना आपको हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, नहीं तो क्या है प्याज ऊपर से तो जल जाएगी और जो ग्रेवी का टेस्ट है ना वो बिगड़ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से जो इसकी ना भुनाई हो गई है। फिर हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए थे जिनको पीस लिया है। तो यहाँ पे मैंने ना जो देसी वाले टमाटर हैं उनका यूज़ किया है। ये हल्के से खट्टे होते हैं। अगर आप हाइब्रिड वाले टमाटर यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको इसमें दही डालनी पड़ेगी। वैसे मैं इसमें दही नहीं डालूँगी, बिना दही के ही बनाऊँगी, क्योंकि ये जो टमाटर है ना काफ़ी खट्टे हैं और दही डालने के बाद ग्रेवी बहुत खट्टी हो जाएगी। तो बस टमाटर को अच्छे से भूनने के बाद फिर हम इसमें डालेंगे मसाले, जैसे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही में देगी लाल मिर्च डालेंगे हम इसमें एक बड़ा चम्मच। वैसे इसमें बहुत ज़्यादा डलती है लेकिन मैं थोड़ी सी कम ही डाल रही हूँ कलर के लिए। और साथ ही में जो हमने मसाला तैयार किया था ना खड़े मसालों का, वो भी हम इसमें डाल देंगे। अब सारे मसालों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को कर देंगे लो टू मीडियम पे और इसे ढक के थोड़ी देर के लिए हम और पकाएंगे। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे इसमें से जो मसाला है अच्छे से भुन गया है और आप देख सकते हैं तेल बिल्कुल अलग दिख रहा है। अगर इस मसालों में से तेल अलग हो जाए ना तो समझ लीजिए मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को मैंने इस तरीके से लंबा लंबा काट के डाला है, आप चाहें तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं। साथ ही में एक बड़ा चम्मच भर के हम इसमें डालेंगे फ्रेश दूध की मलाई। अब इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से ढक के थोड़ी देर के लिए हम इसे और पकाएंगे। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे जो हमने इसमें मलाई डाली है ना, इसमें बिल्कुल भी आपको पता नहीं लगेगा कि मलाई डली हुई है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ गया है। बस इसी दौरान अब इसमें हम डाल देंगे आलूओं को। आलूओं को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिफ्टी परसेंट तक आलू अच्छे से पक चुके हैं और बाकी अभी ग्रेवी के साथ पकेंगे। और इसी दौरान अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैं इसमें दो बड़े कप भर के पानी डाल रही हूँ। यहाँ पे कप मेरा थोड़ा बड़े साइज़ का है। पानी आप अपने हिसाब से डालें, जैसे आपको ग्रेवी चाहिए। बहुत ज़्यादा गाढ़ी ग्रेवी चाहिए तो आप कम पानी डाल सकते हैं, लेकिन दो कप पानी इसमें काफ़ी है। दो कप पानी डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे काजू का पेस्ट। तो आपको दस से बारह काजू लेने हैं और उसको क्या करना है, गरम पानी में हल्का सा भिगो देना है और फिर उसके बाद उसका पेस्ट बना लेना है। काजू का पेस्ट डालने से क्या होगा, जो ये ग्रेवी है ना काफ़ी क्रीमी सी लगेगी। और हाँ, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, क्योंकि हमने इसमें नमक नहीं डाला था। बस इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम पे और इसे ढक के पकाएंगे।
तो हमें इसे तब तक पकाना है जब तक जो आलू है ना अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते और साथ ही में ग्रेवी भी अच्छे से पक नहीं जाती। बस बीच बीच में आपको इस तरीके से चलाते रहना है। अगर आपको इस ग्रेवी में और ज़्यादा रेड कलर चाहिए तो आप क्या करें, आप इसमें देगी लाल मिर्च और डाल सकते हैं डेढ़ बड़े चम्मच के करीब। मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच इसमें देगी लाल मिर्च डाली थी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले से थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है गाढ़ी ये ग्रेवी और साथ ही में आलू भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब बस इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। लेकिन अभी हमें इसे थोड़ा सा और पकाना है। लेकिन अभी इसे हमें पकाना कैसे है, गैस की फ्लेम को हम हाई पे कर देंगे और बस घड़ी देख के दो से तीन मिनट तक इसे पकाएंगे। चलाना बिल्कुल भी नहीं है, बस हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट पकाने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा होगा ना तो ये लीजिए, यहाँ पे ये हमारे बहुत ही टेस्टी दम आलू बन के रेडी हैं। आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी कितनी यम्मी बनी है। आप चाहें तो बाद में इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी भी डाल सकते हैं, उससे और अच्छा टेस्ट आएगा। तो एक बार इस तरीके से ये दम आलू बनाइए, मुझे पूरी उम्मीद है आपको और आपकी पूरी फैमिली को ना ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे। और कौन-कौन इस तरीके से ये दम आलू बनाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, नान के साथ या राइस के साथ। तो ट्राई करना तो बनता है। तो आज की मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए।